दोस्तों ये खबर सुनके आपके भी होस उड़े आएंगे जिसमें कि सलमान खान के घर को बंब से उड़ाने की धमकी मिली आपको बताते चले कि मुंबई पुलिस को ये पूरा जो इमेल है उनके जो ओफिसियल इमेल साइट है उसके बाद सलमान खान के घर को पूरी तरीके से खाली जो है पूरा खाली करा दिया गया आपको बता दे कि उस टाइम पे उनके घर पे उनके पापा सलीम खान थे और उनकी मम्मी थी वहीं पुलिस को धमकी भरे इमेल में लिखा था कि बैंडरा में गैलेक्सी यानि कि सल्मान खान के घर में दो घंटे में ब्लास्ट होगा रोक सकते हो तो रोक लो इसके बाद पुलिस तुरंथ हरकत में आ गई और बॉम डिटेक्सन टीम के साथ सल्मान खान के घर पहुची इसके बाद बिल्डिंग्स में चप्पे चप्पे की तलासी ली गई इसके बाद परिवार को वापस अपने फ्लैट में आने दिया गया जब तक पुरी चेकिंग चल रही थी तब तक सबी जो परिवार वाले थे उनको बाहर रखा गया था उसके बाद उनको वापस भेज दिया गया और पुलिस जांच में पता चला कि यह इमेल जो था यह गाजियाबाद के एक 16 साल के लड़के ने भेजा था लड़के को पकड़ने के लिए गाजियाबाद पुलिस को भेजा गया तो लड़का बचने के लिए 30 हजारी कोट में जाकर छिप गया वहीं आपको बताते चलें कि बड़े भाई के मानने के बाद वह घर आया और बैंडरा पुलिस ने जाहिर होने का नोटिस भेज दिया गया वहीं ये बहुत ही छोटी हरकत थी और ये जो फेक जो इमेल भेजा गया था ये बहुत ही बड़ी दुकस्द्र, की बहुत ही बेकाल चीज थी जिसमें कि उनके पापा का टाइम वेज़्ट हुआ, पुलिस का टाइम वेज्ट हुआ, अगर सलमान खान होते तो उनका भी ट सब्सक्राइब करें टॉप ओपन फेक्स ताकि आपको हर अपडेट मिले सबसे पहले धन्यवाद